HareKrishna. तो हम भगवद गीता के तीसरे अध्याय के अंतर्गत श्लोक संख्या दो पर विचार करेंगे। व्यामिश्रेण वाक्येन बुद्धि मोहयसीव मे तदेकं वद निश्चित्य येन श्रेयोऽहमाप्नुयाम। तो यहाँ पर अर्जुन भगवान से कह रहे हैं, व्यामिश्रेण एव वाक्येन। व्यामिश्रेण का मतलब है कि मिले हुए जैसे, हाँ, वाक्येन वचनों के द्वारा, मिले हुए जैसे वचनों के द्वारा बुद्धि मोहयसी इव, मोहयसी इव, हाँ, आप मेरी बुद्धि को मोहित जैसी कर रहे हैं। हम्म, तदेकम वद निश्चित्य, इसलिए आप हाँ, एक ही बात निश्चित करके बताइए, ये न श्रेय हम आपनुयाम, जिसके द्वारा मुझे श्रेय की प्राप्ति हो, मुझे कल्याण की प्राप्ति हो। तो अर्जुन को कल्याण की प्राप्ति है चाहिए, अर्जुन चाहते हैं कल्याण। तो यह है वास्तव में हाँ योग्यता, भगवत गीता हाँ सुनने की योग्यता यही है कि जब कोई व्यक्ति अपना कल्याण चाहता है तो फिर वो भगवत गीता सुनने का अधिकारी होता है। और अर्जुन के अंदर यही भावना है कि उनका कल्याण कैसे होगा। तो हम सुनेंगे प्रभुपाद तात्पर्य में क्या लिखते हैं। श्रील प्रभुपाद की जय। पिछले अध्याय में भगवत गीता के उपक्रम के रूप में सांख्य योग, बुद्धि योग, बुद्धि द्वारा इंद्रिय निग्रह, निष्काम कर्म योग तथा नवदीक्षित की स्थिति जैसे विभिन्न मार्गों का वर्णन किया गया है, किंतु उसमें तारतम्य नहीं था। कर्म करने तथा समझने के लिए मार्ग की अधिक व्यवस्थित रूपरेखा की आवश्यकता होगी। अतः अर्जुन इन भ्रामक विषयों को स्पष्ट कर लेना चाहते थे, जिससे सामान्य मनुष्य बिना किसी भ्रम के उन्हें स्वीकार कर सके। यद्यपि श्री कृष्ण वाक चातुर्य से अर्जुन को चकराना नहीं चाहते थे, किंतु अर्जुन ये नहीं समझ सके कि कृष्ण भावनामृत क्या है, जड़ता है या कि सक्रिय सेवा। दूसरे शब्दों में अपने प्रश्नों से वे उन समस्त शिष्यों के लिए जो भगवत गीता के रहस्य को समझना चाहते हैं, कृष्ण भावनामृत का मार्ग प्रशस्त कर रहे हैं। तो यहाँ प्रभुपाद का तात्पर्य समाप्त हुआ। अब हम सुनेंगे श्री भगवान ने कहा में इस श्लोक की किस प्रकार व्याख्या हुई है।
इस श्लोक में अर्जुन श्री कृष्ण के समक्ष सरलता पूर्वक अपनी स्थिति प्रकट कर रहे हैं तथा अपने कल्याण की जिज्ञासा कर रहे हैं। यहाँ पर अर्जुन ने भगवान से दो बातें कही हैं जिनकी हम क्रम पूर्वक चर्चा करेंगे। तो पहली बात क्या है? हाँ, व्यामिश्रेण इव वाक्येन बुद्धिम मोहयसी इव मे। आप मिले हुए जैसे वचनों से मेरी बुद्धि को मोहित जैसी कर रहे हैं। हम्म, तो यहाँ पर अर्जुन का हाँ, जो है क्या कहना है कि मिले हुए जैसे वचनों के द्वारा, अर्जुन कह रहे हैं व्यामिश्रेण इव वाक्येन, मिले हुए जैसे वचनों के द्वारा। इव शब्द का अर्थ है मानो। इस शब्द का प्रयोग उस समय किया जाता है जिस समय किसी घटना की तुलना किसी अन्य घटना के साथ की जाती है, जबकि वे दोनों घटनाएँ बिल्कुल अलग-अलग होती हैं। तो यहाँ पर अर्जुन का कहना है कि हे कृष्ण, यद्यपि आपके वचन अत्यंत स्पष्ट हैं, परंतु मुझे ऐसा लगता है कि आपके वचन मिले हुए हैं। ये अर्जुन का एक महान गुण है। अर्जुन के मन में श्री कृष्ण के वचनों में पूर्ण श्रद्धा है। वे जानते हैं कि श्री कृष्ण के वचनों का एक ही अर्थ होता है, परंतु वे अपनी बुद्धि के दोष के कारण श्री कृष्ण के वचनों की को श्री कृष्ण के वचनों के दो या दो से अधिक अर्थ समझ रहे हैं। यही प्रश्न करने की विधि है। ऐसा नहीं है कि अर्जुन श्री कृष्ण की निंदा करें कि हे कृष्ण, ये आपका ही दोष है कि आपके वचन स्पष्ट नहीं है। नहीं, ये प्रश्न करने की विधि नहीं है। कुछ लोग किसी साधु से कोई प्रश्न पूछने आते हैं तथा साधु उनके प्रश्नों का उत्तर देता है, उत्तर को वे समझ नहीं पाते हैं, तो साधु के सामने ही उसकी निंदा करने लगते हैं कि आपने मेरे प्रश्न का उत्तर नहीं दिया अथवा आपको प्रश्न का उत्तर देना ही नहीं आता है। आप दो तरह की बातें बोलते हैं, परंतु इस विधि से प्रश्न नहीं किया जाता है। अतः हमें अर्जुन से सीखना चाहिए कि किस प्रकार किसी प्रामाणिक वक्ता से प्रश्न किया जाए। प्रश्न करना भी आवश्यक है, ऐसा नहीं है कि प्रश्न ही नहीं किया जाए। कुछ लोग प्रश्न करने को अपराध समझकर प्रश्न ही नहीं करते हैं, परंतु ये भी श्रोता का दोष है, क्योंकि भगवान ने चार चौंतीस भगवद गीता में कहा है कि आध्यात्मिक ज्ञान को समझने के लिए तीन बातें आवश्यक हैं। पहला, समर्पण करना, दूसरा, प्रश्न करना और तीसरा, सेवा करना। परंतु विधि पूर्वक प्रश्न करना चाहिए। प्रश्न करने की विधि यही है कि प्रश्न करने के भाव से प्रश्न किया जाए, चुनौती देने के भाव से या दोष निकालने के भाव से प्रश्न ना किया जाए। हम्म। तो यहाँ पर अर्जुन के शब्द हैं बुद्धि मोहयसी एवं मे, अर्थात मेरी बुद्धि को आप मोहित जैसी कर रहे हैं। तो इस वाक्यांश में अर्जुन ने इव शब्द का प्रयोग किया है। इस प्रकार अर्जुन कहना चाहते हैं कि यद्यपि आप मेरी बुद्धि को मोहित अथवा भ्रमित नहीं कर रहे हैं, ये तो मेरी बुद्धि का दोष है कि ये भ्रमित हो रही, परंतु ऐसा लगता है कि मानो आप मेरी बुद्धि को भ्रमित कर रहे हैं। हम्म।
श्लोक संख्या दो उनचास में भगवान ने कहा था हाँ, कि बुद्धि योग की तुलना में कर्म अत्यंत निंदनीय है। तो यहाँ पर कर्म का अर्थ भगवान ने इस श्लोक की दूसरी पंक्ति में स्पष्ट किया है, फल हेतवः, अर्थात ऐसे लोग अत्यंत नीच हैं जो फल भोगने के लिए कर्म करते हैं। परंतु अर्जुन ने इस बात पर ध्यान न देकर विचार किया कि यदि बुद्धि योग की तुलना में कर्म अत्यंत निंदनीय है तो कुल हत्या रूपी कर्म जो पहले से ही निंदनीय है उसका क्या कहना। अतः भगवान के इस उपदेश के अनुसार मुझे ये युद्ध रूपी कर्म नहीं करना चाहिए। जबकि इसके पिछले श्लोक में भगवान ने कर्म करने की आज्ञा दी है, योग स्था गुरु कर्माणि, अर्थात योग में स्थित होकर कर्म करो। तो यद्यपि भगवान यहाँ स्पष्ट रूप से समझाते हैं कि आसक्ति त्याग कर कर्म करो, संगम त्यक्त्वा, अर्थात आसक्ति को त्याग कर, परंतु अर्जुन इन बातों को गहराई से, हाँ, इन बातों की गहराई को नहीं समझ सके। हम्म। तो यदि ये मान लिया जाए कि अर्जुन की बुद्धि को श्री कृष्ण मोहित कर रहे हैं, तो ये भी श्री कृष्ण का एक महान गुण है। यदि श्री कृष्ण चाहते तो अर्जुन को हृदय के अंदर से ही गीता का संपूर्ण ज्ञान प्रदान कर देते, जिस प्रकार उन्होंने सृष्टि के प्रारंभ में ब्रह्मा जी के हृदय के अंदर ही वेदों का ज्ञान प्रदान कर दिया था। अब प्रश्न उठता है कि यदि ऐसा है तो फिर श्री कृष्ण अर्जुन की बुद्धि को क्यों मोहित कर रहे हैं? इसका उत्तर यह है कि श्री कृष्ण ने यह सोचकर अर्जुन की बुद्धि को भ्रमित किया ताकि उन्हें इस विषय को आगे और अधिक समझाने का अवसर मिले तथा सामान्य मनुष्यों के लिए यह विषय अत्यंत सरल हो जाए। इसके अतिरिक्त अर्जुन ने जिस प्रकार प्रश्न किया तो प्रश्न करने की ऐसी विधि भी लोग सीखें कि शिष्य को गुरु से कितनी विनम्रतापूर्वक प्रश्न करना चाहिए। हम्म। तो अर्जुन ने कहा, बुद्धि मोहे सी में, अर्थात हे कृष्ण, आप मेरी बुद्धि को मोहित जैसी कर रहे हैं, परंतु वास्तविकता तो यह है कि अपना आग्रह रखने से श्रोता वक्ता की बातों का आशय अच्छी तरह से नहीं समझ सकता। यही कारण है कि युद्ध न करने का आग्रह रखने से अर्जुन भी भगवान के वचनों का आशय अच्छी तरह से नहीं समझ सके। गीता दो नौ में उन्होंने कहा, न योत्स्ये, अर्थात मैं युद्ध नहीं करूँगा। अर्जुन का स्वभाव है कि यदि उन्होंने अपने मन में किसी बात का निश्चय कर लिया तो वे उस निश्चय को आसानी से बदलना नहीं चाहते हैं। परंतु गीता के अंत में अठारह तिहत्तर में उन्होंने कहा, नष्टो मोहा, अर्थात मेरा मोह नष्ट हो गया है। हम्म। तो यहाँ पर हमें समझना चाहिए हम्म, कि अर्जुन ने जो दो बार इव शब्द का प्रयोग किया, पहले कहा कि व्यामिश्रेण इव वाक्य न, कि आपकी बात भी जो है, हा, मिली हुई जैसे, मानो मिली हुई हो। तो अर्जुन का भाव यही है कि आपकी बातें मिली जुली नहीं है, हुँ? लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि मानो मिली जुली हूँ, हुँ? तो ये बहुत शिष्टाचार है अर्जुन का कि अर्जुन अपनी ओर से ऐसा नहीं कह रहे हैं कि आप मिली हुई बातों से मेरी बुद्धि को मोहित कर रहे हैं, हैं? मेरी बुद्धि को भ्रमित कर रहे हैं, इस प्रकार की निंदा नहीं है यहाँ पर। तो अर्जुन ने मतलब कितना अच्छी तरह से प्रश्न किया है कि जिसमें किसी प्रकार का दोष ना लगे, किसी प्रकार का अपराध ना हो। तो भगवान जो है अर्जुन के इस प्रश्न से बहुत संतुष्ट हो रहे हैं, क्योंकि अर्जुन ने जब कहा व्यामिश्रेण एव वाक्य न कि हाँ, आपके जो वचन है, हाँ, ऐसा लगता है मानो मिले जुले जैसे हों, हाँ, मिश्रित हों, लेकिन नहीं है। तो अर्जुन ने ये कहा, फिर बुद्धिम मोहयसी एव में, आप मेरी बुद्धि को भ्रमित जैसी कर रहे हैं। तो आप बुद्धि मेरी बुद्धि को भ्रमित नहीं कर रहे हैं, लेकिन ऐसा लग रहा है कि मानो आप मेरी बुद्धि को भ्रमित कर रहे हैं, तो मुझे ही ऐसा लग रहा है। तो ये तरीका है, है कि मुझे ऐसा लग रहा है। तो ये बहुत अच्छा तरीका है किसी बात को कहने का, है कि अगर हम किसी बात का जो है आ, अपना सुझाव देते हैं तो हम अपनी ओर से बोल सकते हैं कि मुझे ऐसा लग रहा है, है? लेकिन आ, सच क्या है वो आप बताइए। तो इससे क्या होगा कि जिस व्यक्ति से हम बात कर रहे हैं वो फिर अपना निष्कर्ष बता सकता है। हुँ? किसी चीज़ में अगर मान लीजिए नमक कम है, नमक ज़्यादा है, कोई खाने की चीज़ है, है ना, तो हम कहते हैं नमक ज़्यादा है। तो एक तो एक तरीका है, हम कहते हैं नमक ज़्यादा है, तो सामने वाला जो व्यक्ति जिससे हम कहते हैं फिर उसको बोलने का कुछ अवसर ही नहीं मिलता है। लेकिन हम कहते हैं कि मुझे ऐसा लग रहा है नमक ज़्यादा लग रहा है मुझे, तो फिर वो सामने वाला व्यक्ति है वो फिर अपना निर्णय देता है कि नमक ज़्यादा नहीं है या नमक ज़्यादा है, तो उसे अवसर मिलता है बोलने का। तो अर्जुन भगवान से जब ये बात बोल रहे हैं तो वो भगवान को अवसर दे रहे हैं बताने का कि आ, उनका जो है आ, जो आ, आशय है वो क्या है, उनके कहने का अर्थ क्या है, है ना। तो इस तरह से अर्जुन ने आ, कहा कि व्यामिश्रेण इव वाक्य न बुद्धि मोहयसी इव में, कि आप जो है आ, इस प्रकार से बातें कर रहे हैं कि मुझे लग रहा है कि आपकी बातें मिली जुली हैं और आ, मुझे ऐसा लग रहा है कि आप मानो आप मेरी बुद्धि को भ्रमित कर रहे हैं, है ना। लेकिन फिर अर्जुन ने क्या कहा, तदेकम वद निश्चित्य, दूसरा दूसरी बात अर्जुन की क्या है? तदेकम वद निश्चित्य, अर्थात आप निश्चय पूर्वक एक ही बात बताएं, हैं? हम्म? एक ही बात बताएं, कैसी? ये न श्रेय हम आपनुयाम, जिससे मेरा कल्याण हो। तो यहाँ पर अर्जुन श्रेय की बात कर रहे हैं। अर्जुन श्रेय अर्थात अपना कल्याण चाहते हैं। और श्रील प्रभुपाद चैतन्य चरितामृत आदि लीला नौ बयालीस के तात्पर्य में लिखते हैं, सामान्य कार्य दो प्रकार के होते हैं, श्रेयस अर्थात वे कार्य जो परम कल्याणकारी हैं, और प्रेयस अर्थात वे कार्य जो तुरंत सुखकारी हैं। उदाहरण के लिए बच्चों को खेलने का बहुत शौक होता है, वे शिक्षा प्राप्त करने के लिए पाठशाला में नहीं जाना चाहते हैं और वे सोचते हैं कि जीवन का लक्ष्य यही है कि दिन रात अपने मित्रों के साथ खेलें तथा आनंद भोगें। इस प्रकार दिन रात खेल में लगे रहना ये बच्चों का स्वभाव है तथा यहाँ तक कि वे अपने स्वास्थ्य तथा अन्य महत्वपूर्ण बातों की भी चिंता नहीं करते हैं। ये प्रेयस का एक उदाहरण है जिसमें तुरंत सुख मिलता है, परंतु श्रेयस अर्थात ऐसे कार्य भी होते हैं जो परम कल्याणकारी हैं। वैदिक सभ्यता के अनुसार मनुष्य को कृष्ण भावना भावित होना चाहिए, उसे समझना चाहिए कि भगवान कौन है, ये भौतिक जगत क्या है, मैं क्या हूँ और मेरा भगवान के साथ क्या संबंध है। इसे कहते हैं श्रेयस अर्थात परम कल्याणकारी कार्य। हम्म, इति। तो अर्जुन यहाँ पर श्रेयस की जिज्ञासा कर रहे हैं। इस बात के समर्थन में भागवत ग्यारह तीन इक्कीस में कहा गया है, तस्मात् गुरुं प्रपद्येते जिज्ञासु श्रेय उत्तमं सामदे परे च निष्णातम ब्रह्मण्युपे समाश्रयम। अर्थात जो व्यक्ति उत्तम श्रेय अर्थात सर्वश्रेष्ठ कल्याण की जिज्ञासा रखता हो, उसे ऐसे गुरु की शरण लेना चाहिए जो शास्त्रों के निष्कर्ष को जानता हो और जिसने समस्त भौतिक बातों को त्याग कर भगवान की शरण ग्रहण कर ली हो। हम्म। तो यहाँ पर अर्जुन भी उसी प्रकार की बात कर रहे हैं, हैं? यहाँ भागवत का जो श्लोक है इसमें कहा कि उत्तम श्रेय की का जो जिज्ञासु है उसे गुरु की शरण लेनी चाहिए। और यहाँ अर्जुन भी हाँ, क्या कह रहे हैं कि मुझे एक बात निश्चित करके बताइए जिससे मेरा कल्याण हो। हाँ, तो बिल्कुल वही बात है। तो प्रभुपाद लिख रहे हैं हाँ, उक्त श्लोक के तात्पर्य में, यदि शिष्य को कृष्ण भावनामृत की महत्ता के विषय में शंका हो तो प्रामाणिक गुरु को चाहिए कि श्रेष्ठ ज्ञान द्वारा उस शंका को दूर करे। जो व्यक्ति श्री कृष्ण या वैदिक ज्ञान के प्रमाण के विषय में शंका करता है वह प्रामाणिक गुरु नहीं बन सकता। दूसरी ओर किबा विप्र किबा न्यासी शूद्र के नोय, जय कृष्ण तत्ववेत्ता से ही गुरु होय। किसी भी जाति या वर्ण का व्यक्ति प्रामाणिक गुरु बन सकता है यदि वह कृष्ण के विज्ञान को जानता है। प्रामाणिक गुरु वैकुंठ लोक जैसे दिव्य लोगों की ध्वनि प्रसारित करता है।
दिव्य लोकों के निवासी जिनमें स्वयं भगवान मुख्य हैं, ना तो बहरे हैं और ना गूँगे, वे असीम आनंद तथा ज्ञान के माध्यम से निरंतर संचार स्थापित किए रहते हैं और प्रामाणिक गुरु आनंद तथा ज्ञान की इस ध्वनि को अपने शिष्य तक प्रेषित कर सकता है। तो श्रेयस का अर्थ क्या है? श्रीमद् भागवत ग्यारह सात बीस में श्री कृष्ण उद्धव जी से कहते हैं, क्या बुद्धिमान व्यक्ति जो अपने चारों ओर के जगत का अनुभव करने और ठोस तर्क का प्रयोग करने में निपुण होता है, अपनी ही बुद्धि के द्वारा श्रेयस अर्थात असली कल्याण प्राप्त कर सकता है। इस प्रकार कभी-कभी मनुष्य स्वयं ही अपना उपदेशक गुरु बन जाता है। इस श्लोक के तात्पर्य में लिखा है, इस श्लोक में श्रेय शब्द सूचित करता है कि मनुष्य अपनी बुद्धि से जीवन में आगे बढ़ सकता है। अच्छी संगति से मनुष्य को धीरे-धीरे कृष्ण के दास रूप में अपनी नित्य स्थिति को समझ लेना चाहिए। तो ये परम कल्याण, क्या श्री कृष्ण का दास बनना ही सबसे बड़ा कल्याण है। हम्म। श्रीमद् भागवत चार बीस चौदह में श्री भगवान पृथु महाराज से कहते हैं, राजा का श्रेय यानी कल्याण इसी में है कि वो अपनी प्रजा को सुरक्षा प्रदान करे। ऐसा करने से राजा को अपने अगले जन्म में प्रजा के पुण्यों का छठा भाग प्राप्त होता है। किंतु जो राजा प्रजा से केवल कर वसूल करता है और प्रजा को सुरक्षा प्रदान नहीं करता, तो उसके पुण्य प्रजा छीन लेती है और वो प्रजा के पापों को स्वयं लेता है। हम्म। तो श्रेय, सर्वोच्च श्रेय क्या है? ज्ञान। श्रीमद् भागवत चार चौबीस पचहत्तर में शिवजी प्रचेताओं को उपदेश देते हुए कहते हैं, इस संसार में अनेक प्रकार के श्रेय यानी कल्याण है, जिनमें सर्वोच्च श्रेय यानी कल्याण ज्ञान है, क्योंकि ज्ञान की नौका में आरूढ़ होकर ही अज्ञान के सागर को पार किया जा सकता है, अन्यथा ये सागर दुस्तर है। हाँ, उक्त श्लोक के तात्पर्य में श्रील प्रभुपाद लिखते हैं, व्यावहारिक जीवन में हम देख सकते हैं कि ज्ञानवान व्यक्ति जीवन के अनेक गर्तों से बच जाता है। ये कृष्ण भावनामृत आंदोलन उन तथाकथित नेताओं की आँखें खोलता है जो अज्ञान से पूर्ण है, और इस प्रकार उन्हें जीवन के अनेक गर्तों तथा घातक परिस्थितियों से बचाने के लिए कृत संकल्प है। सबसे बड़ा खतरा है मनुष्य से निम्नतर योनि को प्राप्त करना। इस मनुष्य देह को बड़ी ही कठिनाई से इसीलिए प्राप्त किया गया जिससे इसका लाभ उठाकर श्री भगवान गोविंद के साथ अपना संबंध स्थापित किया जा सके। तो ये है श्रेय कल्याण। है, कल्याण का अर्थ है दुखों की हानि और सुखों की प्राप्ति। श्रीमद् भागवत चार पच्चीस चार में नारद मुनि राजा प्राचीन बरही से पूछते हैं, हे राजन, तुम सकाम तुम इन सकाम कर्मों के द्वारा कौन सा श्रेय प्राप्त करना चाहते हो? श्रेय का अर्थ है समस्त कष्टों से छुटकारा पाना और सुख भोगना।
किंतु इन दोनों को सकाम कर्म के द्वारा प्राप्त नहीं किया जा सकता। हुँ? क्या मतलब? इन दोनों को, दोनों दो चीज़ें हैं श्रेय में, समस्त कष्टों से छुटकारा पाना और सुख भोगना। तो सकाम कर्मों से ना तो आप समस्त कष्टों से छुटकारा पा सकते हैं और ना आप सुख भोग सकते हैं। हुँ? तो इन दोनों को सकाम कर्म के द्वारा प्राप्त नहीं किया जा सकता। उक्त श्लोक के तात्पर्य में श्रील प्रभुपाद लिखते हैं, वास्तव में इस संसार के भीतर शुद्ध सुख तो मिल ही नहीं सकता। यदि हम कोई सुख उपभोग करना चाहते हैं तो बदले में कोई दूसरा कष्ट उठाना पड़ेगा। हुँ? कुल मिलाकर दुख इस संसार की प्रकृति बन चुका है और हम जो भी सुख भोगना चाहते हैं वो मात्र छलावा छलावा है। अंततः हम सबों को जन्म, बुढ़ापा, रोग तथा मृत्यु के कष्ट सहने पड़ते हैं। चाहे कोई ये तर्क कर सकता है कि भक्तों को भी भक्ति के लिए कठिन तपस्या करते समय अनेक कष्ट सहने पड़ते हैं। निस्संदेह नवदीक्षितों के लिए भक्ति साधना अत्यंत कष्टप्रद लग सकती है, किंतु उन्हें ये आशा बनी रहती है कि अंततः उनके सारे कष्ट दूर होंगे और उन्हें सुख की चरम अवस्था प्राप्त हो सकेगी। इस प्रकार भक्त पूर्ण कृष्ण भक्ति प्राप्त करने पर मृत्यु के पश्चात इस संसार में फिर नहीं आता, वो भगवान के धाम को जाता है। यही सुख की चरम अवस्था है जिसमें दुख का लेश मात्र भी नहीं रहता। तो क्या यही श्रेय है कृष्ण के धाम में जाना? श्रीमद् भागवत चार इकतीस तेरह में नारद जी प्रचेताओं से कहते हैं, समस्त प्रकार के श्रेयों में यानी कल्याणों में आत्मा अर्थात अपनी सुरक्षा तथा सुख ही सर्वश्रेष्ठ कल्याण है। परंतु संपूर्ण प्राणियों की सुरक्षा तथा सुख श्री कृष्ण की प्रसन्नता है तथा जब श्री कृष्ण प्रसन्न होते हैं तो वे स्वयं अपने आप को ही दे डालते हैं। हुँ? ये कल्याण। इस श्लोक के तात्पर्य में श्रील प्रभुपाद लिखते हैं, जीव का धर्म है कि वो अपने वास्तविक रूप को पहचाने। जब वो ऐसा करता है तो श्री कृष्ण से भक्ति पद प्राप्त करने की सारी सुविधाएँ प्रदान करते हैं। यही जीवन की पूर्णता है। निष्कर्ष ये निकला कि मनुष्य को भक्ति योग पद तक पहुंचना चाहिए, चाहे उसने कर्म योग, ज्ञान योग या अष्टांग योग से शुभारंभ क्यों ना किया हो। जब तक भक्ति योग के पद को प्राप्त नहीं किया जाता, आत्म साक्षात्कार या परम सत्य का साक्षात्कार नहीं किया जा सकता। इति। इसके अतिरिक्त हम देखते हैं कि श्री कृष्ण अपने भक्तों के बस में स्वयं हो जाते हैं। इससे बढ़कर श्रेय और क्या हो सकता है? यहाँ पर श्री कृष्ण अर्जुन का रथ चला रहे हैं। अर्जुन के लिए इससे बढ़कर श्रेय यानी कल्याण और क्या हो सकता है? हम्म।
तो श्रीमद् भागवत आठ बीस सात में बलि महाराज शुक्राचार्य से कहते हैं कि साधुगण अपने प्राणों को संकट में डालकर भी समस्त प्राणियों के श्रेय का साधन करते हैं। इस बात का उदाहरण श्रील प्रभुपाद का जीवन है। श्रील प्रभुपाद ने समस्त मानवता को श्रेय की प्राप्ति कराने के लिए अपने जीवन को संकट में डाला। जिस समय उनकी अवस्था लगभग सत्तर वर्ष की थी और वे मृत्यु के निकट थे, ऐसी अवस्था में भी वे अकेले अमेरिका गए तथा वहाँ पर परम श्रेयस अर्थात कृष्ण भावनामृत का प्रचार किया। समुद्री जहाज में बैठे हुए उन्हें दो बार हृदयाघात हुआ। उनका जीवन अत्यंत संकट में था, परंतु उन्होंने फिर भारत लौटने का विचार नहीं किया। जिस समय वे मृत्यु सैया पर थे, उस समय भी वे श्रीमद् भागवत के तात्पर्य बोल रहे थे, क्योंकि श्रीमद् भागवत के भक्ति वेदांत तात्पर्य ही आगामी दस हजार वर्षों के लिए संपूर्ण जगत को श्रेयस की दिशा दिखाएंगे। हम्म। तो श्री कृष्ण गीता पाँच उनतीस में अपने आप को सुहृदम सर्वभूता नाम कहा है, अर्थात श्री कृष्ण ही समस्त प्राणियों के हितैषी हैं। श्री कृष्ण सदा समस्त प्राणियों के श्रेय का चिंतन करते रहते हैं। वे सभी के हृदय में परमात्मा के रूप में अपना विस्तार करके उनके सुहृद के रूप में स्थित हैं। केवल इतना ही नहीं, बल्कि वे समस्त प्राणियों के श्रेय को जानते भी हैं कि उनका श्रेय किस प्रकार हो सकता है। और केवल इतना ही नहीं कि श्री कृष्ण समस्त प्राणियों का श्रेय चाहते हों तथा जानते भी हों, बल्कि वे समस्त प्राणियों का श्रेय कर भी सकते हैं। परंतु हाँ, फिर भी यदि कमी है तो यह हमारी ही कमी है कि हम श्री कृष्ण की आज्ञा का पालन नहीं कर रहे हैं। यहाँ पर अर्जुन जिस प्रकार श्री कृष्ण से प्रार्थना कर रहे हैं कि कृपया मुझे वो अपना आदेश दीजिए जिसके द्वारा मुझे श्रेय की प्राप्ति हो, उसी प्रकार की हमारी प्रार्थना होनी चाहिए। जिस समय हम हरे कृष्ण महामंत्र का उच्चारण करते हैं, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, तो इस मंत्र का अर्थ भी यही प्रार्थना है कि हे श्री कृष्ण तथा हे श्रीमती राधा रानी, मुझे अपनी सेवा में लगाइए। हम्म, क्या यही श्रेय है, हैं? अपनी सेवा में लगाइए। हम्म, श्रेय शब्द का एक अन्य अर्थ है, हैं? यश। इस अर्थ के अनुसार अर्जुन श्री कृष्ण से कह रहे हैं कि हे कृष्ण, आप मुझे इस प्रकार का आदेश अथवा मार्गदर्शन दीजिए कि मुझे शत्रुओं के ऊपर विजय प्राप्त करने का यश प्राप्त हो। अर्जुन पूरे संसार को दिखलाना चाहते हैं कि जो भी व्यक्ति श्री कृष्ण का आश्रय ग्रहण करता है वो सदा विजयी होता है। हम्म, ये भी बहुत अच्छा हाँ, भाव है। श्रेय का दूसरा अर्थ है कि मुझे श्रेय प्राप्त हो। क्या श्रेय प्राप्त हो? युद्ध में विजय प्राप्त करने का श्रेय प्राप्त हो। हैं? क्यों?
क्योंकि अर्जुन दिखलाना चाहते पूरे संसार को क्या, हा? कि उन्होंने श्री कृष्ण का आश्रय लिया है तो उनको विजय प्राप्त हुई। और हम यहाँ पर देखते भी हैं कि श्री कृष्ण स्वयं युद्ध ना करके अर्जुन का रथ चला रहे हैं। क्यों? क्योंकि श्री कृष्ण अर्जुन को शत्रुओं के ऊपर विजय प्राप्त करने का श्रेय यानी यश देना चाहते हैं। गीता ग्यारह तैंतीस में भी अर्जुन से कहते हैं, अतः उठो, युद्ध करने के लिए तैयार हो और यश अर्जित करो, अपने शत्रुओं को जीतकर संपन्न राज्य का भोग करो। ये सभी मेरे द्वारा पहले से ही मारे जा चुके हैं और हे अर्जुन, तुम तो युद्ध में केवल निमित्त मात्र बनो। हम्म? तो अर्जुन को भगवान कह रहे हैं कि तुम श्रेय प्राप्त करो। हैं? तो अर्जुन स्वयं युद्ध नहीं कर रहे हैं। श्री कृष्ण चाहें तो अर्जुन के सब शत्रुओं को मार दें, है ना, लेकिन रथ चला रहे हैं और अर्जुन से कहे तुम मारो, तुम यश प्राप्त करो। श्रेय का मतलब यश भी है। हम्म। तो यहाँ पर हाँ अर्जुन कह रहे हैं कि हे श्री कृष्ण, मुझे निश्चित करके एक बात बतलाइए जिससे मेरा कल्याण हो। इस बात से पता चलता है कि भगवान अपने भक्त के कल्याण के विषय में विचार करते रहते हैं तथा फिर निश्चित करते हैं कि उनके भक्त के लिए सर्वोच्च कल्याणकारी क्या है। हम्म। प्राचीन काल में श्रेष्ठ राजाओं के उपदेश के अनुसार जब प्रजा श्री भगवान की प्रसन्नता के लिए ही सभी कार्य करती थी, उस समय आकाश में बादल इस प्रकार छाए रहते थे कि जिस समय जितने जल की जिस स्थान पर आवश्यकता होती थी, बादल उस समय उस स्थान पर उतनी ही वर्षा करते थे, ताकि ना तो जल की अधिक मात्रा के कारण किसी को कष्ट हो और ना ही जल की कम मात्रा के कारण किसी को कष्ट हो। इतना नियंत्रण था बादलों का। जैसे कुम्हार ने आम रखा है तो उसके बर्तन पक रहे हैं, तो वहाँ अगर पानी बरसेगा तो सब नुकसान हो जाएगा, तो बादल वहाँ वर्षा नहीं करेंगे। लेकिन जहाँ किसान है उसकी खेती की आवश्यक है तो खेती के ऊपर ही वर्षा करेंगे बादल। तो बादल हमेशा छाए रहते हैं, हैं? और जिस स्थान पर जितनी मात्रा में वर्षा की आवश्यकता है उतनी वर्षा की हैं, वो करेंगे, हैं? तो ऐसा उस समय बादल स्वयं ही विचार करते थे कि कहाँ पर किस समय कितने जल की आवश्यकता है, किसी को कहना नहीं पड़ता था, परंतु बादल स्वयं ही विचार करते थे किसानों की खेती में किस समय कितने जल की आवश्यकता है, बादल स्वयं ही ये निश्चित करते थे तथा, तथा किसान के सो जाने पर वे वर्षा करते थे। जब किसान सो जाए तो वर्षा करेंगे कि कोई असुविधा में नहीं होगी, कोई सो रहा है तो वर्षा होगी, कोई असुविधा नहीं होगी। श्रीमद् भागवत दस इक्यासी छत्तीस में सुदामा ब्राह्मण ने श्री कृष्ण की ऐसे बादलों से तुलना की है। उन्होंने कहा कि जिस प्रकार किसान बादल से जल नहीं मांगता है, परंतु जब किसान सो जाता है तो बादल उसको बिना बताए छिप कर जल की वर्षा करता है। उसी प्रकार श्री कृष्ण ने बिना मांगे मुझे असीमित धन संपत्ति इस प्रकार दी है कि मुझे भी पता नहीं चला। बादल की तरह किसान सो जाए तो बादल वर्षा करता है। तो ऐसे कृष्ण ने मुझे बिना मांगे बिना बताए कितनी संपत्ति दी है, वर्षा कर दी।
यहाँ पर एक अंतर यह है कि बादल तो केवल जल की आवश्यकता पूरी करता है, परंतु श्री कृष्ण अपने भक्तों की सभी आवश्यकताएं पूरी करते हैं। ये श्री कृष्ण की विशेषता, एक विशेष प्रकार के बादल श्री कृष्ण हैं। श्री कृष्ण गीता नौ बाईस में कहते हैं, किंतु जो लोग अनन्य भाव से मेरे दिव्य स्वरूप का ध्यान करते हुए निरंतर मेरी पूजा करते हैं, उनकी जो आवश्यकताएं होती हैं उन्हें मैं पूरा करता हूँ और जो कुछ उनके पास है उसकी रक्षा करता हूँ। यहाँ पर हमें यही समझना चाहिए कि श्री कृष्ण अपने भक्त की उन्हीं आवश्यकताओं को पूरा करते हैं जो उसके लिए कल्याणकारी अर्थात श्रेयस होती हैं। तो श्री कृष्ण निश्चित करते हैं कि श्रेय किसमें है, है ना। कभी भक्त मांगता भी है और कृष्ण जानते हैं श्रेय नहीं है तो नहीं करते हैं, है ना। तथा वे अपने भक्त की उन्हीं वस्तुओं की रक्षा करते हैं जो कल्याणकारी अर्थात श्रेयस होती हैं, है ना। तो आ, कुंती महारानी ने भी ऐसे कष्ट मांगे जो श्रेयस्कर हैं। श्रीमद् भागवत एक आठ पच्चीस में कुंती महारानी श्री कृष्ण से प्रार्थना करती हैं कि हे संपूर्ण जगत के गुरु, हमारे जीवन में ऐसी विपत्तियां बार बार आती रहें जिनमें हम आपका दर्शन कर सकें, क्योंकि आपके दर्शन से हमें संसार में जन्म मृत्यु का दर्शन नहीं करना पड़ेगा। तो यहाँ पर कुंती महारानी श्री कृष्ण को सर्वोच्च गुरु कहकर संबोधित करती हैं। इसका अर्थ है कि हे श्री कृष्ण, आप ऐसे गुरु हैं जो हमारे श्रेयस अर्थात कल्याण के लिए कभी-कभी विपत्तियां भी निश्चित करते हैं। जब आप देखते हैं कि हम सुखों में आपको भूलकर आपसे दूर जा रहे हैं, तो आप अपनी बुद्धि से विचार करते हैं कि हमें कितनी विपत्ति और किस प्रकार की विपत्ति प्राप्त होनी चाहिए ताकि हम आपके निकट आ सकें। इस प्रकार आप सदा हमारे श्रेयस का चिंतन करते रहते हैं। अर्जुन की इस प्रार्थना से हमें भी शिक्षा मिलती है कि हम भी श्री कृष्ण से श्रेयस की प्रार्थना करें, है ना। तो यहाँ अर्जुन का जो प्रश्न है ये बहुत ही आ, आ, सुंदर आ, और सारगर्भित है। अर्जुन ने भगवान से जो कहा, ये न श्रेय हम आप्नुयाम, कि मैं श्रेय किस प्रकार से प्राप्त करूं, आप मुझे ऐसा उपदेश दीजिए, है ना। तो अर्जुन जो है चूँकि श्रेय के जिज्ञासु हैं, तो इसीलिए उन्हें आ, गुरु हाँ श्री कृष्ण के रूप में उनको जो है योग्य गुरु मिल गए जो कि श्रेयस्कारी हैं, है ना। और जो प्रेयस्कारी गुरु होते हैं तो वो कहते हैं कि खाओ पियो मौज करो, हैं, और हम तुम्हें मंत्र देते हैं, तुम भगवान बन जाओगे, हैं। तो ऐसे भी गुरु होते हैं। तो अगर आप अपने को धोखा देना चाहते हैं, हैं, तो आपको धोखेबाज गुरु मिल जाएंगे। लेकिन अगर आप अपना श्रेय चाहते हैं तो श्री कृष्ण जो है आपके पास ऐसे गुरु को भेजेंगे जो आपके लिए श्रेय का उपदेश देंगे। धन्यवाद। हरे कृष्णा।